Hello friends, welcome to teacher tech ji. मैं हूं Suman Saini, NET J R F in commerce and चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
आज का अपना टॉपिक है coding-decoding. coding-decoding जिसका एक क्वेश्चन हर बार अपने नेट एग्जाम में आता ही आता है। इसे बिल्कुल हम सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। तो जैसे एग्जाम्पल लेके चलते हैं हम। If education is coded as D V E F A O P J U, ये क्या है, एजुकेशन का कोड है। Then knowledge is coded है, तो नॉलेज का कोड क्या होगा? एजुकेशन के जो कोड बनाया हुआ है इसके बेस पे हमें नॉलेज का कोड बनाना है। तो हम देखेंगे कि इन्होंने एजुकेशन का कोड कैसे बना रखा है। पहले हम यहाँ पे लिखेंगे एजुकेशन, बिल्कुल इसके नीचे वर्ड टू वर्ड हम इसका कोड लिख देंगे D V E F A O P J U. अब हम क्या करेंगे, इस एजुकेशन में कितने अल्फ़ाबेट है, four five and four nine, nine alphabet है। तो हम इसको पहले टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। जो बीच का है इसको ऐसे बीच में रहने देंगे। टू पार्ट्स में डिवाइड करके हम देखेंगे इन्होंने कैसे बनाया हुआ है। यहाँ ई है, डी यू सी, और मतलब इन्होंने क्या किया हुआ है, ई एफ, ई के बाद एफ, मतलब इस तरह से इसका कोड यहाँ लिखा हुआ है। सी डी, सी के बाद डी, इसका कोड यहाँ पे, you we, you के बाद वी इसका यहाँ, और डी ई इसका कोड यहाँ। इस तरह से इसने बनाया हुआ है। यहाँ ए का ए, यहाँ पे कि भी इन्होंने कैसे लिखा हुआ है, टी, टी के बाद यू, तो इसका यहाँ सेम इसी तरह से जैसे इन्होंने इस यहाँ पे किया हुआ है, सेम इसी तरह N O O P I J यहाँ पे किया हुआ है। मतलब इन्होंने इस तरह से एजुकेशन का कोड बनाया हुआ है। तो ऐसे ही हम अपनी नॉलेज का भी कोड बनाएंगे। सो पहले लिखेंगे नॉलेज, तो इसको हम पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं ऐसे। यहाँ पे एल है तो इसका एल का एल ही होगा, ए का ए था। अब डब्लू, डब्लू का कोड यहाँ पे आएगा, डब्लू के बाद एक्स और के का कोड यहाँ पे, के के बाद एल, ओ पी यहाँ, एम एन ओ यहाँ पे, ई, ई के बाद एफ यहाँ आ जाएगा इसका कोड, और ई एफ यहाँ पे, डी, डी का कोड यहाँ, डी, डी के बाद ई जी एच यहाँ पे। सो नॉलेज का जो कोड हो गया वो ये हो गया। इसी तरह से कुछ प्रीवियस क्वेश्चन है जो coding-decoding के आए हुए हैं नेट एग्जाम में, वो हम सॉल्व करके देखते हैं। इससे अपनी प्रैक्टिस भी होगी और किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं ये भी हमें पता चलेगा। सो, ये जुलाई 2018 में आया हुआ है। If Varanasi is coded है, जब वाराणसी का कोड दिया हुआ है, हमें कोड बताना है कोलकाता का। सो, पहले वाराणसी लिख देंगे।
V A R A N A, यहाँ पे ए भी आएगा, यहाँ ये गलत हो गया। एस आई. वाराणसी का कोड है W C U E S G Z Q. So अब इसको हम पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एट है ये वर्ड, तो इसको ऐसे फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। देखते ही कैसे लिखा हुआ है। ए डब्ल्यू, मतलब इस तरह से तो जैसे इन्होंने पहले बनाया हुआ था वैसे तो इन्होंने नहीं बनाया हुआ है, तो ये शायद सिंपल हो सकते हैं। You we, we के बाद डब्ल्यू मतलब एक आगे, ए बी सी, मतलब यहाँ पे इन्होंने बिल्कुल नहीं छोड़ा, कोई भी अल्फ़ाबेट नहीं छोड़ा। ए बी सी, यहाँ पे एक अल्फ़ाबेट छोड़ के लिखा है। आर एस टी, दो अल्फ़ाबेट छोड़ के लिखे हैं। ए बी सी डी, मतलब यहाँ पे थ्री अल्फ़ाबेट छोड़ के लिखे हैं, मतलब नीचे की तरफ करके पहले को एक भी नहीं, फिर वन, फिर टू, थ्री अल्फ़ाबेट छोड़ के लिखे हैं। यहाँ पे एम एन, यहाँ पे N O P Q R, मतलब फोर वर्ड छोड़, फोर अल्फ़ाबेट छोड़े हैं, मतलब इसमें मतलब कोई पार्ट्स में डिवाइड नहीं किया, लाइन वाइज इसमें फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे सेवन, ऐसे अल्फ़ाबेट छोड़ के लिखे जा रहे हैं। तो वैसे ही हम कोलकाता का लिख देंगे के O L K A T A. तो के के बाद एल, फिर ओ, ओ के बाद हम पी को छोड़ देंगे, क्यू, एल के बाद हम दो अल्फ़ाबेट छोड़ेंगे, एम और एन, यहाँ लिख देंगे ओ, के के बाद फिर हम यहाँ पे दो छोड़े, यहाँ पे तीन अल्फ़ाबेट छोड़ेंगे, के L M N O A, यहाँ पे फोर छोड़ने हैं, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स। तो ए के बाद B C D E, E को छोड़ के एफ, यहाँ टी के बाद U V W X Y, Y छोड़ दिया, यहाँ पे जेड। अब ए के बाद सिक्स अल्फ़ाबेट छोड़ेंगे, B C D E F G, यहाँ लिख देंगे एच। तो ये बन जाएगा अपना कोलकाता का कोड। सेकंड क्वेश्चन है, यहाँ पे कोड दिया हुआ है कोवलेंट का B W P D U O F M. तो कोड हमें एलिफेंट, एलिफेंट का बताना है। ये नवंबर 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो पहले हम इसका कोड लिख देंगे C O V A L E N T, इसके नीचे सेम इसका कोड। तो इसको पहले टू पार्ट्स में डिवाइड करके देखते हैं। इसको कैसे किया हुआ है, इसको भी ऐसे किया हुआ है, A B C D V W O P, और यहाँ पे T U L M N O E F, same ऐसे किया हुआ है। तो वैसे ही हम एलिफेंट का अल्फ़ाबेट बना देंगे कोड।
E L E P H A N T, elephant. Four parts में डिवाइड किया है यहाँ से। तो ई एफ यहाँ पे, पी का कोड यहाँ है Q L M E F, यहाँ H I T U A B N O. तो ये हो गया अपना एलिफेंट का कोड। तो ये नवंबर 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। सेम मतलब कि एक जैसे से ही क्वेश्चन हर बार पूछे गए हैं। ये थोड़ा अलग है। दिसंबर 2015 में आया क्वेश्चन है। जो सीरीज दी हुई है इसकी नेक्स्ट टर्म हमें बतानी है। जैसे बी, बी के बाद डी एफ एच, तो इन्होंने कैसे लिखा हुआ है, बी के बाद एक अल्फ़ाबेट छोड़ा हुआ है, बी के बाद सी को छोड़ दिया, डी, ई को छोड़ के एफ, जी को छोड़ के एच, तो हम आई को छोड़ के लिख देंगे जे। और नंबर कैसे लिखे हुए हैं, two five twelve twenty seven. तो देखिए इन्होंने कैसे किया हुआ है, टू मतलब two multiply two, two to ज़ा फोर प्लस किया हुआ है वन फाइव, फिर इसमें five multiply two, five to ज़ा टेन प्लस किया हुआ है टू ट्वेल्व, इसमें भी मल्टीप्लाई टू और प्लस किया हुआ है थ्री, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री ट्वेंटी सेवन। तो ऐसे ही हम यहाँ लिख देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे टू और प्लस कर देंगे थ्री, इसके बाद फोर, ट्वेंटी सेवन टू जा फिफ्टी फोर प्लस में फोर फिफ्टी नाइन। तो इसका नेक्स्ट टर्म हो जाएगी fifty nine, fifty four plus में four fifty eight, sorry. And E, इसने यहाँ पे कैसे किया हुआ है, ई के बाद एच, मतलब इन्होंने E F G two alphabet छोड़े हुए हैं, एच आई जे के यहाँ पे भी टू छोड़ रखे हैं, एल एम एन फिर हम भी टू छोड़ देंगे, ओ और पी को छोड़ दिया, यहाँ पे लिख दिया क्यू। तो ये अपनी नेक्स्ट सीरीज हो गई। ओके, ये सोल्व हो गया अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, जनवरी 2017 में पूछा गया ये question. If A is coded as C, मतलब ए का कोड है सी, एम का आई, एन का पी, एस का ओ, आई का ए, पी एन, ई का कोड है एम, ओ का कोड है ई और सी का है एच सी। Then हमको बताना है कंपनीज, पूरी कंपनीज का कोड। सो इसको हम लिख देंगे ए, ए का कोड है सी, एम का आई, एन का कोड है पी, एस का ओ, आई का ए, पी का एन, ई का एम, ओ का ई और सी का सी। अब कंपनी का कोड हम आसानी से बना लेंगे।
सी, सी का सी, ओ का ई, एम का कोड है आई, पी, पी का कोड है एन, ए, ए का सी, एन, एन का कोड है पी, आई, आई का कोड है I as A, I, I का कोड है ए, ई, ई का कोड है एम और एस, एस का कोड है ओ। सो कंपनी का कोड हो गया ये, ये अपना आंसर हो गया। ओके, ये जनवरी 2017 का क्वेश्चन है।